नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Pulkit mohan singla, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम इस विषय में बात करेंगे कि अगर हम वर्तमान स्थिति में अपने लिए अच्छा बोलना शुरू करते हैं तो हमें उसके क्या लाभ मिलते हैं। दोस्तों, आज का जो विषय है वो manifestation का है और इसके असीम लाभ मिलते हैं, यानी कि हम कुछ भी हकीकत अपने लिए क्रिएट कर सकते हैं अगर हम चाहें तो। दोस्तों, हम इससे वर्तमान की इस विधि से खुद के लिए ही नहीं दूसरों के लिए भी अच्छा कर सकते हैं। पर जो मानव का एक स्वभाव है वो ये है कि वो सिर्फ खुद के बारे में सोचता है, दूसरों के बारे में नहीं सोचता। तो चाहे चलिए उसी को ऊपर रखते हुए अगर आप खुद का भला चाहते हैं तो खुद के लिए अच्छा बोलना सीखिए। vartmaan में कैसे बोलना है मैं आज आपको बताऊंगा और आपको इसके वाकई में लाभ मिलेंगे। पर इस दौरान आपको ये बात समझनी होगी कि आपको दूसरों के लिए बुरा नहीं बोलना, दूसरों को बददुआएं नहीं देनी, हाय नहीं लगानी, उनको कोसना नहीं है, उनको टोकना नहीं है, उनके लिए कुछ भी बुरा नहीं बोलना। सिर्फ अपने लिए अच्छा बोलेंगे तो अपने आप चीज़ें आपके लिए अच्छी हो जाएंगी। दूसरे का बुरा करके उसको दुख पहुंचा के खुशी हासिल मत कीजिए, खुद को सुख पहुंचा के खुशी हासिल कीजिए, उसका अपना ही मज़ा है। तो आपने करना क्या है कि हर वर्तमान स्थिति में, जैसे कि आज का दिन है, हर वक्त आपने पहले ये समझ लिए जिए कि एक हफ्ते तक या पंद्रह दिन तक या महीने तक भी कई लोगों को इसको ले जाना पड़ेगा कि आपने रिपीटेडली एक सेंटेंस बोलना है खुद के लिए और उसको बार-बार रिपीट करना है जो vartmaan में होगा, ना कि पास्ट में, ना कि, अ, भविष्य में, वो सिर्फ vartmaan में रहेगा। कि जैसे कि मैं बहुत स्वस्थ हूँ, मैं चंगा हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, मैं निरोगी हूँ, मैं खुशहाल हूँ, मैं उम्मीद से भरा हुआ हूँ। तो कुछ भी ऐसा शब्द, अब बहुत लोग हैं क्योंकि पैसे के पीछे पागल हैं तो बोलेंगे मैं बहुत अमीर हूँ, तो हो सकता है कि उन्हें उस चीज़ पे विश्वास ना हो पाए या वो कनेक्शन उसके साथ एस्टेब्लिश ना कर पाए। सपोज़ किसी की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है और वो रोज़ बोलता है मैं अमीर हूँ, मैं अमीर हूँ, मैं अमीर हूँ, और वो देखता है कि कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, या अमीरी जो उसने काल्पनिक तौर पे अपने मा-, माइंड में सोच रखी है कि मैं एकदम से नीचे से उठ के करोड़ों अरबोंपति बन जाऊँ, वो पंद्रह दिन दस दिन में तो नहीं हो सकता। तो हत-, हताशा होगी और ऑटोमेटिकली जो विश्वास है उससे हट जाएगा। तो हमने ऐसी अनरियलिस्टिक बात नहीं बोलनी, हमने क्या बोलना है, मैं खुश हूँ। अब खुश इंसान किसी भी स्थिति में हो सकता है, अमीर होते हुए भी खुश हो सकता है, गरीब होते हुए भी खुश हो सकता है, मिडिल क्लास होते हुए भी खुश हो सकता है। तो, आ, मैं खुशहाल हूँ, मैं खुशहाल हूँ, मैं खुशहाल हूँ। आप इसको रे-, रेगुलरली सुबह उठते ही आप बोलेंगे और दिन में भी बोलेंगे, शाम भी बोलेंगे, रात भी बोलेंगे। इसकी संख्या कितनी ही हो सकती है, आप दिन भर भी मन ही मन बोल सकते हैं। धीरे धीरे स्थितियां ऐसी होंगी कि वाकई में कोई ना कोई चीज़ ऐसी होगी आपकी ज़िंदगी में जो आपको खुशी दे देगी।
या मैं स्वस्थ हूँ। अब कोई बीमार चल रहा है तो आप इस चीज़ को बोलिए रेगुलरली, तो आप देखेंगे कि आपके स्वास्थ्य में सुधार होने लगेगा। अगर आपको कोई भी तरीके से कोई भी बीमारी है, आप देखेंगे कि उसमें आपको किसी न किसी रूप में थोड़ा फ़ायदा होना शुरू हो जाएगा और आपको अंदर से भी अपने शरीर में वो ऊर्जा महसूस होगी, वो ताकत महसूस होगी उस बीमारी से लड़ने की। तो मैं स्वस्थ हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, ये आप बोलिए मन ही मन, और अपने आप आप देखेंगे कि वाकई में आप थोड़े बहुत स्वास्थ्य की तरफ बढ़ेंगे। मैं ये नहीं कहता कि एकदम से गंभीर से गंभीर बीमारी ख़त्म हो जाएगी या जड़ से निकल जाएगी, नहीं, पर हाँ, जो सुधार नहीं आ रहा वो आने लगेगा। तो इस तरीके से अगर हम वर्तमान में अपने लिए रोज़ अच्छा बोलना शुरू करते हैं और कुछ लंबे समय वक्त तक उस बात को बोलते हैं, तो हम देखेंगे कि हमें निश्चित तौर पे स्थितियाँ बदलती नज़र आती हैं। और पर आपको उस पर विश्वास अपना रखना होगा और महसूस करना होगा कि जो आप बोल रहे हो वो हकीकत में संपन्न हो रहा है, चाहे वो थोड़े लेवल पे ही क्यों ना हो रहा हो, आपको उस चीज़ पर अपना विश्वास बढ़ाते जाना होगा। और जब भी बोलना है वर्तमान में बोलना है, चाहे वर्तमान में आप देख रहे हो कि ऐसा नहीं है तो भी आपको पूरे विश्वास से बोलना है। आप खुद ही देखोगे कि बदलाव होने शुरू हो जाएंगे। ये एक बहुत ही खूबसूरत तरीका है manifestation का और इससे बहुत बहुत लाभ मिलते हैं। आप जब हमारी सुपर gold dhuni जलाते हैं तब भी आप इस वाक्य को दोहरा सकते हैं कि मैं खुशहाल हूँ, मैं सुखी हूँ, मेरे पास हर तरीके का सुख है, मैं, मेरे जीवन उमंगों से भरा हुआ है। अपने आप आप देखेंगे कि कुछ ना कुछ वर्तमान स्थिति में जब आप manifestation करेंगे तो चीज़ें आपके लिए वर्क करना शुरू कर देंगी। ये आजमाई हुई टेक्निक है और अगर आप इसे करेंगे तो आप देखेंगे आपको निश्चित ही लाभ होगा। तो I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और आप ज़रूर इसको करेंगे। आप अगर इसको असर और बढ़ाना चाहते हैं तो आप सुपर gold dhuni हमारी जलाते वक्त इस तरीके से बोलिए जो भी आपके मन में कामना है, और आप देखेंगे कि जल्द ही आपको कोई ना कोई पॉजिटिव रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। धुनी मंगाने के लिए आप mobile number 8130331007 पे संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। मैं हूं आपका दोस्त pulkit mohan singla।